चलो तो सेंचुरी की बात कर रहे थे नेस्डेक इससे बढ़िया तो नेस्डेक पचास पॉइंट नीचे बंद हो जाता ऊपर हो जाता है।
हम्म। हाँ।
सेंचुरी तो याद नहीं आती।
हाँ।
तो चलिए तो अमेरिका में दीप हो ये रहा है कि रिजल्ट सीजन चल रहा है उनका बेहद दमदार शानदार बहुत ही बढ़िया।
हम्म बहुत बढ़िया।
जो नेस्डेक की सेंचुरी लगी वो नेटफ्लिक्स की वजह से लगी है। उनके नंबर्स बड़े दमदार थे स्टॉक में बड़ी भरपूर तेजी बनती दिखी वहाँ पर ग्यारह परसेंट भागा है नेटफ्लिक्स का स्टॉक। और इस हफ्ते एस एन पी की करीबन करीबन सौ कंपनियों के नतीजे आएंगे, यानी कि नतीजों के सी, सीजन के लिहाज से ये बड़ा हफ्ता है।
हम्म।
अभी अभी एक खबर आई चीन की LPR जो उन्होंने घटाई है, कोई लेंडिंग प्राइम रेट वगैरह जो भी है, तो वो 25 बेसिस पॉइंट घटाई है।
हम्म।
आ, मैं आपको बता दूं कि हल्का पॉजिटिव है।
हम्म।
ये वो रेट है जिसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, ज़्यादा इंपॉर्टेंस आर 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 जो हमारी सुपरहिट मूवी है, रिजर्व रेशियो रिक्वायरमेंट क्या है आ, चाइना का, हाँ हाँ, तो वो Reserve requirement ratio वो आ, वो घटे तो ज़्यादा फायदा है।
हम्म। हाँ? आर आर हाँ हाँ। Reserve requirement ratio. हाँ।
ये घटाना हल्का फुल्का हो, ऐसा नहीं इसके दम पे एकदम मेटल भागने तो वैसे भाग जाए अलग बात, इसके दम पे नहीं भागेंगे, है ना।
हम्म।
सो ये ऐसा नहीं कि ये घटाया इसलिए आप कूद कूद के मेटल खरीदें। आर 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 जब घटेगा चीन में तो वो ज़्यादा फायदे की बात है। हो सकता है उसके पहले का माहौल बना रहे हो तो LPR उन्होंने थोड़ा घटाया है। ये ग्लोबल संकेत आपके लिए, ग्लोबल संकेत all is well, all is well.
All is well, कुछ परेशान करने की जरूरत
नहीं नहीं अच्छे हैं भाई, परेशान वाले क्या अच्छे ही माने जाएंगे, बढ़िया ही बोलो।
हम्म।
जो लोग अच्छा कर रहे हैं उनके लिए तो अच्छा बोलना ही चाहिए।
करेक्ट सर। चलिए वहां पे तो अच्छा हो रहा है। आ, हमारे लिए फ्राइडे का दिन बहुत बढ़िया था सर, बहुत अच्छा था।
यस यस, कब सुबह की बोल रहे हो दोपहर की?
बट <laughs>
<laughs> सुबह तो ऐसा बोला था खाया पे निकल गया, ऐसी ब्लैक फ्राइडे होगी, पिटाई धुलाई जो हो रही थी।
करेक्ट, फर्स्ट हाफ थोड़ा सुस्त था।
हाँ मतलब अक्टूबर के लोज तोड़ डाले, है ना, मतलब ऐसा लगे किधर छुपना है किधर मतलब जगह नहीं मिल रही, वैसा हाल है, है ना।
यस, एक बार के लिए तो रिवर्सल हो रहा है। थर्सडे और फ्राइडे दोनों दिन ऐसा लगा।
ये बाजार की खूबसूरती, क्या सुबह क्या दोपहर, मजा आ गया।
हाँ, मजा तो आ गया, रिकवरी बहुत अच्छी रही।
रिकवरी बहुत स्मार्ट और शानदार।
टिकाऊ है रिकवरी? क्या ये फाइनली हमें ये जो रेंज से बाहर निकालना ही कर सकती है? क्योंकि पहले आपने सपोर्ट तोड़ा तो वहां पर डर आया कि चलिए अब डाउन साइड अगर खुल जाती है, और उसके बाद जिस तरह से आप रिकवर होकर स्ट्रेंथ पर डेज हाई पर बंद हुए, कैसे समझना चाहिए फ्राइडे के एक्शन को?
दीप देखो ऐसा है कि फ्राइडे की रिकवरी आई बढ़िया है, कॉन्फिडेंस बढ़ाने वाली, जरूरत वाली थी, लेकिन ऐसा नहीं कि जो आपको ये कहते हैं कि भाई मस्त रहो तुम, सब कुछ खराब जो होना था हो गया अब नहीं होगा, ये कॉन्फिडेंस दूर दूर तक नहीं, ना ना ना, दूर दूर तक नहीं।
हम्म, नहीं होगा, नहीं आए। हाँ, क्यों जी?
क्यों नहीं? उसकी दो तीन वजह है। पहला तो मार्केट का एक्शन बढ़ाता हूँ, बताता हूँ, दूसरा बाद में एफ आई की वजह से। तो वो पहले बेसिकली पहले ये समझिए कि बड़ी रेंज क्या है।
हम्म,
चौबीस हज़ार पाँच सौ पचास नीचे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और पच्चीस हज़ार दो सौ पचास ऊपर रुकावट की रेंज है, ठीक है।
ठीक है,
इस रेंज को निफ्टी को टाइम पास करना है।
ओके,
ये इंट्राडे वाली रेंज अभी आपके लिए होगी।
ठीक है,
क्लोजिंग बेसिस पे क्या है, चौबीस सात सौ के नीचे आप बंद होंगे तो कमजोरी बढ़ जाएगी और पच्चीस एक सौ पचास के ऊपर बंद होंगे तो मजबूती बढ़ जाएगी।
हम्म, ठीक है,
ये क्लोजिंग रेंज है आपकी। तो क्लोजिंग में भी फिर आपका मिड पॉइंट क्या है, पच्चीस हज़ार। पच्चीस हज़ार के ऊपर क्लोज हो रहे हैं तो थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, पच्चीस हज़ार के नीचे बंद हो रहे हैं तो कॉन्फिडेंस हिला हुआ ही रहेगा आपका, वो साइकोलॉजिकल लेवल है, ठीक है, ये आपकी रेंज है।
हम्म।
अब आइए बैंक निफ्टी, जिसने शुक्रवार को बढ़िया ब्रेकआउट दिया। एक इसकी ट्रेडिंग रेंज बड़ी जो निकल कर आ रही इक्यावन हज़ार और तिरपन हज़ार के आसपास की है, ठीक है, बावन हज़ार के आसपास आप बंद हुए शुक्रवार को। आप सोचिए, खराब दिनों में आपने अच्छे दिनों में दो बार बावन हज़ार बावन हज़ार को पार करने की कोशिश करें तो हो ही रहा, और खराब दिन आपने बावन हज़ार को पार कर लिया और ऊपर निकल गए, करेक्ट। शुक्रवार खराब दिन था, अच्छा नहीं था कायदे से देखा जाए।
Correct. Correct.
और शुक्रवार को बैंक निफ्टी का पार करना इसलिए भी इंपॉर्टेंट है दीप, तीन बड़े बैंकों के नतीजे आपके वीकेंड पे आ रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद आप बावन हज़ार के ऊपर जाकर बंद हो रहे हैं।
Yes sir.
ये बड़ी बात है कि आपको कोटक से डर नहीं है, आपको आरबीएल से डर नहीं है, आपको एचडीएफसी बैंक से उम्मीदें हैं। सो शुक्रवार को बड़ा ब्रेकआउट दिया है। इस बड़े ब्रेकआउट के बाद हमें क्या चाहिए? कुछ नहीं, सिर्फ एक बावन हज़ार के, मैं तो बावन हज़ार पचानवे पे बंद हुआ हूँ, मैं सोच रहा हूँ सौ पॉइंट नीचे भी घट जाए, बावन हज़ार के ऊपर ही बंद हो जाओ यार, हमारा कॉन्फिडेंस बना रहेगा।
काफ़ी आ जाएगा।
ये बड़ी चीज़ है। सो मेन चीज़ क्या है कि बावन हज़ार के ऊपर अगर आज हम टिक जाते हैं, बंद हो जाते हैं, तो निफ्टी के बजाय बैंक निफ्टी तो कंफर्म कर देगा कि मैं रेंज से बाहर निकलने को तैयार हूँ, लेकिन निफ्टी से अभी सिग्नल आना बाकी है और वह सिग्नल इंडेक्सेस में नहीं दिख रहा है। इनफैक्ट देखा जाए तो हम लोअर लोज ही बना रहे हैं, निफ्टी में हमने लोअर लो बनाए हैं, क्लोजिंग बेसिस पे भले ही हमने चौबीस आठ सौ होल्ड किया है, आज भी आपका चौबीस आठ सौ के ऊपर बंद होना जरूरी है, तो चौबीस आठ सौ होल्ड कर रहे हैं वो एक ठीक बात है, लेकिन निफ्टी में अभी कॉन्फिडेंस नहीं है।
हम्म।
और अगर आप ये सोचो कि बिकवाल रेंज से बाहर निकलने का संकेत आ रहा है तो अभी तक तो नहीं है, अभी तक नहीं है, इंतज़ार करना पड़ेगा।
नहीं है। मुझे लगा शायद थोड़े संकेत आ जाए।
ना ना ना, नहीं है तो नहीं है भाई, है हाँ हाँ।
जो है वो है। हम्म।